आज हम बनाने वाले हैं कच्चे आम की खट्टी मीठी लौंजी, जो खाने में बहुत ज़्यादा डिलीशियस होती है और इसे गर्मियों के सीज़न में बनाया जाता है और इसके खट्टे मीठे टेस्ट की वजह से बच्चे इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस recipe को बनाना शुरू करते हैं। तो लौंजी बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे एक कढ़ाई और उस कढ़ाई में हम डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल और उस तेल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है तो इसमें हम डालेंगे खड़े मसाले, एक छोटा चम्मच जीरा, एक बड़ा चम्मच सौंफ। इस लौंजी में सौंफ का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है तो इसलिए मैंने यहाँ पे सौंफ को एक चम्मच लिया है। एक छोटा चम्मच लौंजी और इन सभी मसालों को हम अच्छी तरह से ब्राउन होने देंगे। अब हमारे खड़े मसाले ब्राउन हो चुके हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी। इसके बाद हम इसमें डालेंगे कटा हुआ आम। इस आम को भुनने से क्या होगा कि हमारी चटनी को भी अच्छा सा फ्लेवर मिलेगा और हमारे आम भी अच्छी तरह से पक जाएंगे। आम अच्छी तरह से पक जाए तो इसके लिए हम इसे ढककर पाँच मिनट तक छोड़ देंगे। यहाँ पे हम गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने आम को अच्छी तरह से भून लिया है और हमारे आम हल्के से पके हुए लग रहे हैं। तो इसके बाद हम इसमें डालेंगे गुड़ और इस गुड़ को मैंने कद्दूकस किया हुआ है। अगर आप चाहें तो इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में भी काट सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी चीनी। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। आप यहाँ पे चाहें तो चाट मसाला और काली नमक का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। मिर्च यहाँ आप अपने टेस्ट के हिसाब से लें। यहाँ पे हम इस लौंजी को बनाते समय पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे। और इस लौंजी में पानी ना डालने का रीज़न ये है कि अगर आप इसे लंबे समय तक स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसमें पानी ना डालें, इसी तरह से गुड़ और चीनी के चाशनी से इसे बनाएं। तो मैंने यहाँ पे सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। यहाँ पे हम गैस का फ्लेम लो रखेंगे और गुड़ और चीनी को पिघलने तक हम इसे पकाएंगे। अब हम इसके ऊपर लगा देंगे एक ढक्कन और इसे तीन से चार मिनट इसी लो फ्लेम पे पकने देंगे। हमारे तीन से चार मिनट हो चुके हैं। तो एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं कि हमारी लौंजी पकी है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे लौंजी का आम अच्छी तरह से पक चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने इस लौंजी में पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं किया है। और अगर आप इस तरह से लौंजी बनाते हैं तो आप उसे छः महीने तक स्टोर करके फ्रिज में एंजॉय कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये recipe मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।